हेलो एव्रीवान वेलकम बैक तो माई चानल तो आज है 20 ओफ एप्रियल यादे की आज फ्राइडे है और अभी सुभा के 9 बज रहे हैं तो मैं फ्रेश हो चुकी हूँ मेरा स्किन क्या रूटिन हो चुका है और अभी मैं ब्रेक्फस्ट करने हूँ यह देखिए यह है अमले प्रेश करने हैं और अभी मैं ब्रेक्फस्ट कर देखिए और अभी मैं बेटी को हस्पिटल लेके जाना है क्योंकि उसके उसे को गोड हो गया है तो मैं उसे हॉस्पिटल लेके जारी हूँ उसके बाद आनक बाद में लच बनाऊगी मैरे पस रात की सबजी है बची हो इन्मुझे सिर्फ राइस बनाना है तो मैश्पल सा रिकी के गब किया है यह जैसे कि मैंने एक पानी पीरी हूं बाहर दूप बहुत बढ़ चुकी ह तो अगर कोई धूप में जा रहा है तो प्लीज अपना ध्यान रखिए धूप बहुत थानी का रहा है हमारे लिए इतना टेमपरेचर बढ़ चुका है तो मैं पहले पानी पी लेती हूँ उसके बाद मैं मैं लंज बनाने जाओंगी तो लंज में मेरे पास सब्जी है मुझे गरम कर लूँगी और साथ में हम अंडा भूर्जी बनाएंगे इसके तो चलिए पहले इसे गरम कर लेती हूँ मैं तो यह अभी पैश काट रहे है यह अंडा की भूर्जी बनाने वाले है तब तक मैं मेथी की सब्जी गरम कर लेती हूँ अज का हमारा लंज यह प्लेम राइज है यह दही वाले मिर्चियां है जो मैंने तली है उसके बाद में मेथी बैगन की सब्जी है यह दाल है प्लेम यह अंडे की भूंजी है और यह सलाद है तो चलिए मैं फड़ा फट से लंच कर लेती हूँ अब बज़रे हैं शाम के साड़े पाच साड़े छे बज़ रहे हैं हम लोग आ गए थे जब होस्पिटल से उसके बाद में हमने लंच बनाया था फिर हम लोगों ने लंच किया फिर उसके बाद हमारी जोग हालत हुई है मैं बता नहीं सकती इतनी धूब बढ़ गई है गाईस सच में अगर कोई बाहर जा रहा है तो अपने साथ इनी टाइम पानी रखिए और किसी स्कार्व से या जिस से हो सके तो आप खुद को प्रोटेक्ट करने की खोशिश कीजिए बिकाउस हम लोग एक से डेल कहंड़े के लिए हम लोग धूप में थे और हम लोग के बज़ो काम करने की हिंमत करने की ना व्लॉग लोग करने की हिंमत हो रही थी तो मैंने सब ऐसी छोड़ दिया और मैं तब से सोई थी तो मैं अभी डाइरेक्ट छे बजे उठी हूँ छे बजे तक हम लोग सोए थे और फिर भी अभी भी उतना ठीक नहीं लग रहा है मुझे एकदम वीक्नेस फिल हो रही है सर भारी भारी हो रहा है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है मेरे पास बहुत सारे बरतन पड़े है घसने के यह देखिए बरतन पड़े है ग्यास काउंटर भी बहुत खराब हो चुका है आप देख सकते हैं ग्यास काउंटर भी बहुत खराब हो चुका है तब मुझे अच्छा है लग रहा है इसलिए मैं जूस लेगी हूँ और तक से यहीं पर हूँ यह मैं मेरे कीचन के खिटकी पर खड़ी हूँ झाल जाल तो फ्रेंड्स यह है मेरे किचन के विंडो का विव तो मैं मैक्सिमम टाइम यही पर खड़ी होती हूँ मुझे अच्छा लगता है यहाँ पर थोगा देर अकेले टाइम स्पेंट करना तो शली में फटा फट से जूस फिनिश कर लेती हूँ उसके बाद में थोड़े बहुत काम है वो कर लेती हूँ कर लेती हूँ पत्सक्राइम प identifiesiqu ready कर लेती झाल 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 मेरे हस्बंड उठ चुके हैं वो जबी दोफेर में गुलाब जामून और कुछ मिठाई लेके आये थे तो गुलाब जामून को मैंने डवे में ट्रांसर कर दिया हैं अब मैं ये मिठाई को भी डवे में डाल दूंगी ये जो हम बहार से खाना लाते बार सल वाले टिफिन से लिए वाले तो मैं ये इस में डाल के रख दूंगी कित से अब मैं इसे स्टोर कर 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 दूंगी क्लिया और बटन भी डॉश कर लिये है मैंने सो फ्रेंड्स यहां पर मेरी सबजी बन रही है मैंने आलू और बैगन की सबजी बनाई है यहां पर मेरी चावल बन गए है उसके बाद में मेरी रोटी भी हो गई है तो अभी हम लोग डीनर करेंगे और डीनल होने के बाद में फिर मैं स्कीन केर रूटिंग करूँगी तो तब मैं फिर मैं मिलती हूँ तो फ्रेंट्स मैंने अपना स्कीन केर रूटिंग कर लिया है अभी मैं सोने जाओंगी अभी रात के साड़े 10 बज रहे हैं मेरे हस्बंड और मेरी बेटी सो चुकी है मैं भी अभी सोने जाओंगी इस ब्लॉग को यहीं पर एंट करूँगी और मैं मिलती हूँ कल के नेक्स ब्लॉग के साथ कल मुझे शाबुदाने की चकली बनाना है मैंने शाबुदाना भीगो दिया है उसमें आलू डालके मुझे चकली बनाना है तो कल एक नए एनरजेटिक डे के साथ हम मिलते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब क तो चलिए मिलते हैं बाई गुड नाइट